मूत्राशय में जलन एक कॉमन प्रॉब्लम है। ये बच्चों से लेके बड़ों तक लगभग सभी को कभी ना कभी दिक्कत होती है। यह प्रॉब्लम खास करके युवा लोगों को, जो कि जंक फूड बहुत खाते हैं या जिनकी जीवन शैली बहुत ही अनडिसिप्लिन्ड है, उनको अक्सर होती है। अक्सर वो पाएंगे कि उनको मूत्राशय में जलन होने लगती है या टॉयलेट करते समय दिक्कत होती है। उसमें कई बार लोग सोचते हैं कि किडनी स्टोन की वजह से दिक्कत है या कोई इन्फेक्शन हो रहा है। महिलाओं में ये प्रॉब्लम बहुत ही कॉमन पाई जाती है और इसका मुख्य कारण होता है इन्फेक्शन, क्योंकि महिलाओं में इन्फेक्शन होने की संभावनाएं जेंट्स के मुकाबले तीन से चार गुना अधिक होती है। यही कारण है कि पेड़ों में उन्हें दर्द और जलन महसूस होता है। आप केवल खुश्क धनिए की गिरी और कूजा मिश्री, इन दोनों से आप मूत्राशय की जलन को ठीक कर सकते हैं, आपको तुरंत राहत मिलेगी। ऐसा ही एक नुस्खा हम आपको बताने जा रहे हैं। इस नुस्खे को बनाने की विधि, इसको कैसे इस्तेमाल करना है और ये नुस्खा कैसे काम करता है, ये आपको हम डिटेल्स में बताएंगे। आपको करना क्या है कि खुश्क धनिया लेकर के मोटा मोटा कूट कर इसका छिलका अलग करें और बीजों के अंदर की गिरी ले लें। ध्यान रखना है कि आपको जो धनिया होता है, धनिया को उसको कूट लेना है और इसके छिलके को अलग कर लेना, सिर्फ अंदर के हिस्से की जो गिरी होती है उसको लेना है। ये गिरी लगभग 300 से 400 ग्राम होना चाहिए। साधारण साढ़े चार सौ ग्राम धनिया में 300 ग्राम गिरी निकलेगी। मतलब आप समझ सकते हैं कि अगर आप आधा किलो धनिया लेंगे तो तीन सौ साढ़े तीन सौ ग्राम ही गिरी निकलनी है अंदर का, क्योंकि ऊपर का हिस्सा तो निकल जाना है। और यदि कूजा मिश्री ना मिले तो उसके स्थान पर तवी की मिश्री अर्थात देसी चीनी या दानेदार चीनी को भी आप शामिल कर सकते हैं। दरअसल मैं अब ज़्यादा कूजा मिश्री या तवी मिश्री के बारे में आपको डिटेल में नहीं बताऊंगा। जो मिश्री हमें मार्केट में मिलती है वो तवी मिश्री ही मिलती है, जो छोटे छोटे दाने मिश्री के होते हैं वो चल जाएगा, नहीं तो फिर चीनी यूज़ कर सकते हो। इससे वैसे दवा के प्रभाव में उतना अंतर नहीं पड़ेगा, लेकिन आप ध्यान रखना इसको। दोनों वस्तुओं को आपको अलग-अलग पीस कर आपस में मिला लेना है। आपको फिर से बता रहा हूँ कि आपको धनिए के अंदर की गिरी लेनी है लगभग 300 से 400 ग्राम, ठीक है, और मिश्री भी लगभग उतनी ही लेनी है, ठीक है, और दोनों को मिक्स कर लेना है। यह औषधि जो है दोस्तों, यह मूत्राशय की उत्तेजना को दूर करने के लिए एक चमत्कारी दवा है।
इसे आप ट्राई कीजिए, आपको तुरंत लाभ मिलेगा। इसमें होता यह है कि ये दिल और दिमाग को कमज़ोर नहीं होने देता, बल्कि इससे इनको ताकत मिलती है। ये और भी कई चीज़ों में राहत देती है, जैसे कि अगर आपको नज़र की कमज़ोरी हो, सिर दर्द हो, चक्कर आना हो, नींद ना आना, या फिर आपको स्वप्न दोष हो। स्वप्न दोष के लिए तो ये औषधि बहुत ही हितकर है। कई बच्चों के गंदे से गंदे स्वप्न दोष को यह दो से चार बार में ठीक कर देता है। आपको कुछ नहीं करना है, केवल धनिया के अंदर की गिरी और जो मिश्री है, इनके पाउडर को आपको लेना है सुबह, दोपहर, शाम। सेवन की विधि और भी एक तरीका है इसमें। आप प्रातः बिना कुछ खाए पिए या रात के बासी पानी में लगभग 10 ग्राम इस मिश्रण को फाँक ले। बस ध्यान रखना है कि इसको फाँकने के बाद एक घंटे तक आपको कुछ खाना पीना नहीं। ध्यान रखना है आपको इस चीज़ का। रात को एक घंटा आगे पीछे कुछ मत खाए। इसी प्रकार आप 10 ग्राम लगभग प्रातःकाल में भी ले सकते हैं, उठने के बाद पानी के साथ इसको फाँक ले और रात को भोजन के भी लगभग एक से डेढ़ घंटे के बाद लेना है। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है कि इसको खाने के एक घंटा पहले, कम से कम एक से डेढ़ घंटा पहले और एक घंटा बाद तक कुछ खाना नहीं है। आप देखिए बहुत ही चमत्कारी है ये। ये मूत्राशय की जलन या किडनी से रिलेटेड जो भी इन्फेक्शंस होंगे या यूरिनरी ट्रैक के जो इन्फेक्शन होंगे, उनको ये ख़त्म कर देगा। आप तीन से चार दिन लेंगे, इससे स्वप्न दोष भी ख़त्म हो जाएगा, जो कि एक कॉमन प्रॉब्लम है युवावस्था के बच्चों में और ख़ास करके महिलाओं में। आप इसका प्रयोग करें, आपको तुरंत लाभ मिलना है। धन्यवाद।